आज के स्टडी में हम washing machine complete wiring and working किस तरह से की जाती है समझ लेते हैं। देखिए, नॉर्मली आपने देखा होगा वॉशिंग मशीन में कई सारे वायर्स दिए जाते हैं, जिसे देखकर वहां पर काफ़ी कंफ्यूजन होता है। तो आज के स्टडी में हम वॉशिंग मशीन वायरिंग एकदम ओपन कर कर समझने वाले हैं ताकि आपके सारे डाउट क्लियर हो सके। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, अभी हमने पावर सप्लाई को ऑन कर दिया है। सबसे पहले हम स्पिन सेक्शन को समझ लेते हैं। देखिए, Spin timer को भी हमने ऑन किया तो मोटर हमारी ऑन नहीं होगी। मोटर ऑन क्यों नहीं होगी? क्योंकि आपने देखा होगा स्पिन सेक्शन में आपको एक Door switch दिया जाता है। जब आपका डोर क्लोज रहता है, that means जब ये Door switch लगता है तभी आपकी स्पिन मोटर रन होती है। देखिए, Door switch को हमने लगाया तो हमारी मोटर रन की। जैसे ही Door switch को छोड़ा या डोर को ओपन किया तो आप देख सकते हैं हमारी मोटर स्टॉप हो चुकी है। अब हम वॉश सेक्शन की वर्किंग समझ लेते हैं। हमारे पास वॉश मोटर है। वॉश मोटर क्या होती है? कुछ सेकंड के लिए क्लॉकवाइज रन करती है, कुछ सेकंड के लिए एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रन करती है। चलिए अभी हम वॉश टाइमर को ऑन करते हैं। जैसे ही वॉश टाइमर को ऑन किया तो देखिए हमारी मोटर कुछ सेकंड के लिए क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रन करेगी और कुछ सेकंड के लिए एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रन करेगी। आप देख सकते हैं। देखिए, हमारी मोटर की डायरेक्शन कुछ सेकंड के लिए क्लॉकवाइज रहती है, कुछ सेकंड के लिए एंटी क्लॉकवाइज रहती है। तो किस तरह से कंप्लीट सेटअप की वर्किंग रहेगी हम समझ लेते हैं। सबसे पहले हम समझ लेते हैं वॉशिंग मशीन में हमें कौन कौन से कंपोनेंट्स दिए जाते हैं। देखिए, ये हमारे पास एक Videocon की वॉशिंग मशीन है। इस Videocon की वॉशिंग मशीन में आपको दो सिलेक्टर यहाँ पर दिया गया है, एक वॉश टाइमर के लिए और एक वॉश ऑपरेशन के लिए। यहाँ पर वॉश टाइमर हमारे पास 4 वायर के लिए दिया गया है। कई वॉशिंग मशीन में 6 वायर या 7 वायर भी होते हैं। किस तरह से हर एक वायर का कनेक्शन किया जाएगा वह भी हम समझने वाले हैं। यह वॉश सिलेक्टर है। आपको वॉश में जो मोटर है उसे नॉर्मल मोड में घुमाना है, जेंटल मोड में घुमाना आप सिलेक्ट कर सकते हैं। ये ड्रेन के लिए एक सिलेक्टर है, इसमें कोई कनेक्शन नहीं होता है, यह मैकेनिकली ऑपरेट होता है। ये हमारे पास Spin timer है। Spin timer में नॉर्मली हमारे पास दो वायर होते हैं, एक इनपुट वायर और एक आउटपुट वायर। ये हमारे पास वॉश मोटर है, आप यहाँ पर देख सकते हैं यह वॉश मोटर है और ये हमारे पास स्पिन मोटर है। देखिए, ये स्पिन मोटर है। स्पिन मोटर में ऊपर की तरफ ब्रेक सिस्टम दिया गया है। जब आपका डोर क्लोज रहता है तभी आपकी मोटर रन करती है। ये Door switch है, जब हमारा डोर क्लोज रहेगा तभी यह सप्लाई को पास करेगा। किस तरह से मैकेनिज्म रहेगा, किस तरह से कनेक्शन होगा वह भी हम समझने वाले हैं। जैसे ही डोर खुल जाता है हमारी मोटर वहां पर रन करना स्टॉप हो जाती है।
यह ब्रेक सिस्टम दिया गया है। देखिए जैसे ही डोर आपका ओपन होगा तो यहाँ पर ब्रेक लग जाता है और आपकी मोटर स्टॉप हो जाती है। तो किस तरह से डोर खोलने पर आपकी मोटर स्टॉप होती है, किस तरह से ब्रेक मैकेनिज्म वर्क करता है, वह भी हम समझने वाले हैं। यह हमारे पास एक कैपेसिटर है। जो वॉशिंग मशीन में कैपेसिटर होता है वो 4 वायर कैपेसिटर होता है। देखिए इस कैपेसिटर में जो 2 वायर रेड और येलो दिए गए वो 12 माइक्रोफेरेड के हैं, जो कि आपको वॉश मोटर में लगाना है धुलने वाले सेक्शन में। और जो 6 माइक्रोफेरेड के 2 वायर दिए गए हैं पर्पल और ग्रे वायर, देखिए जो 12 माइक्रोफेरेड के हैं वो आपके वॉश मोटर के हैं और जो 6 माइक्रोफेरेड के या जो कम माइक्रोफेरेड का है वो आपके स्पिन मोटर में कनेक्ट किए जाएंगे। देखिए इस तरह से आप सबसे कम माइक्रोफेरेड के वायर को स्पिन मोटर में कनेक्ट कर दीजिए। हमारे पास Buzzer है। जब होता क्या है, वॉश टाइमर का टाइमिंग कंप्लीट हो जाता है, जैसे कि 15 मिनट तक हमारे कपड़े धुल चुके हैं, उसके बाद यह Buzzer ऑन होता है। तो किस तरह से Buzzer का कनेक्शन होगा वह भी हम समझ लेते हैं। यह हमारे पास देखिए जो मोटर होती है, मोटर में 3 वायर होते हैं, एक कॉमन वायर, एक रनिंग वायर और एक स्टार्टिंग वायर। देखिए 3 वायर दोनों ही मोटर में दिए गए। किस तरह से मोटर का कनेक्शन होगा वह भी हम समझने वाले हैं। चलिए किस तरह से सबसे पहले हम स्पिन सेक्शन की कंप्लीट वायरिंग समझ लेते हैं। देखिए यह हमारे पास इनपुट पावर सप्लाई से न्यूट्रल वायर आया है। तो जो न्यूट्रल वायर होता है सबसे पहले आपका Door switch में जाता है। देखिए Door switch में न्यूट्रल गया है। सबसे पहले हम स्पिन सेक्शन की वायरिंग समझ रहे हैं ताकि आपका एक एक कर कर सारे डाउट क्लियर हो सके। तो न्यूट्रल वायर सबसे पहले Door switch में गया है। जब आपका डोर क्लोज या लगा हुआ रहेगा तभी सप्लाई पास होगी। तो देखिए यदि आपका डोर लगा हुआ रहेगा और Door switch ऑपरेट रहेगा तब यहाँ से न्यूट्रल निकलेगा। देखिए यहाँ से न्यूट्रल गया और यहाँ से आएगा। अब इस न्यूट्रल को स्पिन मोटर की जो कॉमन वायर है, कॉमन वायर में कनेक्ट कर देना, या जो मेन वायर है। देखिए हमने क्या किया, Door switch में न्यूट्रल दिया और Door switch के आउटपुट को जो हमारे स्पिन मोटर का कॉमन वायर है यहाँ पर कनेक्ट कर दिया। इतने कनेक्शन को आप पहले नोट डाउन कर लीजिए। देखिए Door switch से न्यूट्रल हमारा स्पिन मोटर में आ चुका है। अब स्पिन मोटर में 2 वायर्स बचे हुए हैं, एक रनिंग वाइंडिंग का वायर और एक स्टार्टिंग वाइंडिंग का वायर। कैपेसिटर में आप चेक कर लीजिए, जो 6 माइक्रोफेरेड या जो कम माइक्रोफेरेड के 2 वायर है, ग्रे और पर्पल, देखिए 2 वायर आपके स्पिन मोटर में कनेक्ट हो गए। देखिए इन 2 वायर्स को अभी हमने ले लेना है और ग्रे और पर्पल वायर को किसी भी एक वायर को आप मोटर की रनिंग वाइंडिंग के साथ कनेक्ट कर दीजिए और किसी भी एक वायर को आप मोटर के स्टार्टिंग वाइंडिंग के साथ कनेक्ट कर दीजिए।
देखिए कनेक्शन हम बहुत ही आसान तरह से समझ रहे हैं ताकि हर एक के सारे डाउट क्लियर हो सके। देखिए स्टार्टिंग वाइंडिंग के साथ हमने कैपेसिटर का एक वायर लगा दिया है, यह रनिंग वाइंडिंग के साथ कैपेसिटर का एक वायर लगा दिया है। That means motor के तीनों वायर का कनेक्शन हो चुका है। Neutral डायरेक्ट लगाया है और रनिंग और स्टार्टिंग वाइंडिंग में हमने क्या किया है, कैपेसिटर के वायर लगाया है। अब जो फेज़ वायर है, जो हमारा मेन फेज़ वायर आता है, वो Spin timer में जाएगा। देखिए Spin timer में दो वायर्स आए हैं जो कि बड़े ही बड़े तार हैं। ये तार आपके नीचे की तरफ आते हैं ताकि नीचे से ही सारा कनेक्शन होता है। तो देखिए आपके Spin timer में जो आप देख सकते हैं ऑरेंज वायर है, इसमें फेज़ कनेक्ट किया जाएगा। और नॉर्मली जो आपका Spin timer होता है 15 मिनट के लिए होता है। 15 मिनट तक क्या होता है, आपकी सप्लाई पास होती है। जैसे ही टाइमिंग कंप्लीट हो जाता है सप्लाई कट हो जाती है। तो फेज़ वायर को अभी हमने क्या किया, Spin timer में फेज़ कनेक्ट कर दिया है। अब 15 मिनट तक इसकी जो सप्लाई है वो इसके आउटपुट वायर जो कि ब्लू वायर है इससे निकलेगी। जब टाइमर को ऑन किया जाएगा, जैसे ही 15 मिनट कंप्लीट हो जाते हैं तो सप्लाई कट हो जाएगी, आपकी मोटर घूमना वहां पर बंद हो जाएगी। देखिए अब ये टाइमर का आउटपुट वायर है। देखिए जब आपका टाइमर ऑन रहेगा तब सप्लाई इसकी आएगी। तो इसे आपको क्या करना है, जो आपका मोटर का रनिंग वाइंडिंग का वायर है और जो कैपेसिटर का वायर है यहाँ पर कनेक्ट कर देना। स्टार्टिंग वाइंडिंग और कैपेसिटर में कोई कनेक्शन नहीं होगा। रनिंग वाइंडिंग के साथ हमने फेस कनेक्ट कर दिया है जो कि Spin timer से आया है। तो हमारी स्पिन सेक्शन की वायरिंग कंप्लीट हो चुकी है। जो Neutral है वो Door switch से आया है और जो फेज है वो Spin timer से आया है। इतना कनेक्शन आप नोट डाउन कर लीजिए। अब हम वॉश सेक्शन की वायरिंग समझ लेते हैं, जो कि 4 वायर का हमारे पास यहाँ पे वॉश टाइमर दिया गया है। एक वायर बजर के लिए दिया जाएगा और 2 वायर आपके मोटर में आएंगे, क्योंकि आपकी वॉश मोटर जो होती है कुछ सेकंड के लिए क्लॉकवाइज रोटेट होती है और कुछ सेकंड के लिए एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट होती है। That means थोड़े थोड़े टाइम में इसकी डायरेक्शन चेंज होती है। देखिए 4 वायर्स दिया गया है, इसमें जो सबसे छोटा वायर है ये आपका अलार्म का वायर है। होगा क्या, जब आपके वॉच टाइमर का टाइमिंग कंप्लीट हो जाएगा जो फेज वायर है वो बजर में जाएगा, जिससे बजर ग्लो करेगा। यह 3 वायर देखिए, एक वायर इनपुट पावर सप्लाई के लिए है और 2 वायर वॉश मोटर के लिए है। देखिए 3 वायर नीचे की तरफ आते हैं और एक वायर छोटा बजर में कनेक्ट हो जाता है। यह हमारा मेन इनपुट पावर सप्लाई का फेज वायर है जो कि टाइमर में जाएगा। तो टाइमर में कनेक्शन करने के लिए हम क्या करते हैं, जो हमारे पास मेन फेज वायर आया है इस फेज वायर को हम यहाँ कनेक्ट कर देते हैं। देखिए टाइमर में अभी फेज चला गया है, आप कनेक्शन को नोट डाउन करते चलिए। देखिए टाइमर का एक वायर का कनेक्शन हो चुका, अब यह 2 वायर बचे हुए हैं जो कि हमारी वॉश मोटर में आएगा। वॉश मोटर के स्टार्टिंग और रनिंग वाइंडिंग के वायर में आएगा, ताकि कुछ समय के लिए हमारी मोटर क्लॉकवाइज रोटेट करे, कुछ समय के लिए मोटर एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करे।
देखिए ये हमारे पास वॉश मोटर में 3 वायर्स दिए गए हैं, एक कॉमन वायर, एक स्टार्टिंग और एक रनिंग। तो कॉमन वायर में न्यूट्रल, फिर से एक बार कॉमन वायर में न्यूट्रल हमें डायरेक्ट कनेक्ट कर देना है। देखिए वॉश मोटर में हम न्यूट्रल डायरेक्ट दे रहे हैं और जो स्पिन मोटर है उसमें न्यूट्रल जो हमने दिया है वो Door switch के ज़रिए दिया है। देखिए न्यूट्रल को डायरेक्ट हमें कनेक्ट करना है तो कॉमन वायर में न्यूट्रल लगा लिया है। यहाँ से एक कनेक्टर आपका जो न्यूट्रल का कनेक्टर है यहाँ कनेक्ट कर देना है। That means input power supply से न्यूट्रल देखिए हमारी मोटर में डायरेक्ट आ चुका है। अभी मोटर में हमें कैपेसिटर का कनेक्शन करना है और टाइमर से जो 2 वायर आए उनका कनेक्शन करना है। देखिए ये एक स्टार्टिंग वाइंडिंग का वायर है, एक रनिंग वाइंडिंग का वायर है। कैपेसिटर में जो ज़्यादा माइक्रोफेरेड के वायर हो, 12 माइक्रोफेरेड के यहाँ दिए गए हैं, तो किसी भी एक वायर को आप रनिंग वाइंडिंग के साथ कनेक्ट कर दीजिए और किसी भी एक वायर को आप स्टार्टिंग वाइंडिंग के साथ कनेक्ट कर दीजिए। देखिए हमारी मोटर में 2 वायर में कैपेसिटर कनेक्ट हो चुके हैं और एक वायर में न्यूट्रल कनेक्ट हुआ है। अब इन 2 वायर में टाइमर से आपके पास सप्लाई आएगी 2 वायर्स की, जिसके ज़रिए मोटर की डायरेक्शन चेंज होगी। देखिए आप देख सकते हैं हमारे पास रेड और ब्लू वायर 2 हैं जो कि टाइमर से आए हैं। अब इन 2 वायर को आप मोटर के स्टार्टिंग और रनिंग वाइंडिंग के साथ कनेक्ट कर दीजिए। जिन 2 वायर्स में आपने कैपेसिटर का कनेक्शन किया है उन्हीं 2 वायर में आपको कनेक्ट करना है। कुछ समय के लिए आपके रेड वायर में सप्लाई आएगी, कुछ समय के लिए ब्लू वायर में सप्लाई आएगी, जिससे आपकी मोटर की डायरेक्शन चेंज होगी। देखिए यहाँ पर कैपेसिटर के साथ जो 2 वायर्स थे, टाइमर के 2 वायर हमने कनेक्ट कर दिए। टाइमर का 3 वायर का कनेक्शन हो चुका है, एक में फेस कनेक्ट कर दिया है और 2 वायर्स में आपने मोटर का कनेक्शन कर दिया है। यह जो छोटा वायर है इसमें बजर का कनेक्शन होगा। जब टाइमर की टाइमिंग कंप्लीट होगी तो फेज़ वायर यहाँ आएगा। वैसे नॉर्मल इसमें एक कनेक्टर दिया जाता है, बट अभी हमने कनेक्टर कट कर दिया तो फेज़ वायर को देखिए बजर में कनेक्ट कर दिया है और न्यूट्रल बजर में डायरेक्ट कनेक्ट किया जाएगा। देखिए कनेक्शन यदि कोई भी डाउट हो तो आप वीडियो को पॉज करके देखिए, आपको हर एक डाउट बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएगा। देखिए बजर का कनेक्शन भी हो चुका है और कनेक्शन होने के बाद आप सभी कनेक्टर्स पर सबसे पहले टेप ज़रूर लगा दीजिए, आपको सेफ्टी का ध्यान रखना है, इसका आप ध्यान रखिए। चलिए अभी हम क्या करते हैं, इनपुट पावर सप्लाई को ऑन कर लेते हैं और किस तरह से वॉशिंग मशीन की वर्किंग होती है समझ लेते हैं। देखिए अभी हम Spin timer को ऑन कर दिया, Spin timer ऑन हुआ है बट हमारी स्पिन मोटर रन नहीं हो रही है। क्यों नहीं हो रही है? क्योंकि Door switch अभी देखिए ओपन कंडीशन में है। जैसे ही डोर आपका लगाया जाएगा तो Door switch ऑपरेट होगा, Door switch ऑपरेट होगा तो आपकी मोटर रन करेगी।
देखिए क्या किया है हमने, जैसे ही Door switch को लगाया, देखिए टेस्टर से भी हमने शॉर्ट किया है। नॉर्मली जब आपका डोर लगता है तब ये शॉर्ट होता है तो आपकी मोटर रन करेगी। देखिए अगेन जब Door switch को लगाया तो आपकी मोटर यहाँ रन करी। जैसे ही Door switch आपका ओपन होगा तो उस कंडीशन में आपकी मोटर स्टॉप हो जाएगी। तो यह तो नॉर्मल वर्किंग हुई Spin timer की। अब हम Wash timer की वर्किंग समझ लेते हैं। देखिए क्या होगा जब Wash timer को आप रोटेट करते हैं। देखिए अभी मोटर हमारी ओपन कंडीशन में, इसलिए पहले उसे पकड़ना पड़ रहा है। देखिए जैसे ही टाइमर आपका ऑपरेट हुआ, कुछ समय के लिए आपकी मोटर क्लॉकवाइज रन करेगी, कुछ समय के लिए एंटी क्लॉकवाइज रन करेगी। चलिए अभी हमने इसका कवर निकाल लिया ताकि आपको आसानी से नज़र आ सके। देखिए हमारी मोटर की डायरेक्शन चेंज हो रही है। सो I hope आपको क्लियर हुआ हो किस तरह से वॉशिंग मशीन कंप्लीट वायरिंग की जाती है। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक का बटन ज़रूर प्रेस।